हेलो डियर फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी लोग? मैं भार्गवी मैम एक बार फिर से आप सभी प्यारे दोस्तों का आपके अपने परिवार DL ACADEMY में हार्दिक स्वागत करती हूँ। चलिए, आज जो हमारा चैप्टर है, लास्ट है, वो है Maxima एंड Minima, उच्चिष्ट एवं निम्निष्ट। अब किसी फंक्शन का Maxima मैक्सिमम वैल्यू कैसे पता करते हैं या किसी फंक्शन का हम मिनिमम वैल्यू कैसे पता करते हैं, ये यहाँ पर हम देखेंगे, ठीक है। तो Maxima और Minima किसी फंक्शन का होता क्या है, सबसे पहले तो ये देखते हैं। अब देखिए Maxima और Minima के लिए जैसे हम लोगों ने इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग पढ़ा था ना, इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग, तो वो क्या था, वो फंक्शन का एक ऐसा मान था, ऐसा अंतराल था जिसमें फंक्शन क्या हो रहा था, इंक्रीजिंग पोजीशन में रहता था और क्या था, डिक्रीजिंग पोजीशन में रहता था। लेकिन इसमें हमें क्या करना है, उस फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू पता करना है और उस फंक्शन की मिनिमम वैल्यू पता करना है। किस फंक्शन के किस वेरिएबल पे वो फंक्शन हमारा मिनिमम होगा या मैक्सिमम होगा, ये चीज हम देखेंगे। सपोज दैट करो ये हमारा कोई फंक्शन है, ठीक है, ये हमारा कोई क्या है, फंक्शन है। बहुत ही आराम से कॉन्सेप्ट समझ लेंगे, सभी के सभी क्वेश्चन आप लोग कर ले जाओगे। ये हमारा कोई फंक्शन है, मान लो कोई ग्राफ है, ठीक है, मान लो हमारा क्या है, कोई ग्राफ बना हुआ है। अब ये ग्राफ को देख करके आप लोग बता सकते हो कि इस ग्राफ का मैक्सिमम पॉइंट कहाँ है और मिनिमम पॉइंट कहाँ है, ठीक है। आप लोग भी देख रहे देख रहे होगे तो ये पता होगा कि ये जो पॉइंट दिख रहा है ना, ये पॉइंट इस ग्राफ का, इस कर्व का मैक्सिमम पॉइंट है, ओके। और ये जो पॉइंट है इस कर्व का क्या है, मिनिमम पॉइंट है, पता है। अब लेकिन इस फंक्शन, जब कोई अलजेब्रिक फंक्शन दिया है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन दिया हुआ है, उसमें हम कैसे बताएं कि उस फंक्शन का हमारा मैक्सिमम वैल्यू क्या है और मिनिमम वैल्यू क्या है, ठीक है। दूसरी बात, दूसरी बात क्या, मान लो ये हमारा कोई एक्सिस है, मान लो इस वाले को हम छोड़ देते हैं, ये हमारा कोई एक्सिस है, ये वाले जो मैक्सिमम वैल्यू मिल रही है ना, मान लो कि ये x बराबर a मान पे मिल रही है, ठीक है, a1 मान पर ये वैल्यू हमें मिल रही है। ये जो मान है, जो मिनिमम वैल्यू मिल रही है, आप अगर कर्व देख करके बताते हो, कोई ग्राफ देख करके बताओगे, तो यदि इस पॉइंट पर x बराबर a2 है, a2 कोई पॉइंट है, उस पे आप बताओगे कि a2 वाले पॉइंट पर हमें इस कर्व का मिनिमम पॉइंट देखने को दिख रहा है, ठीक है। लेकिन बिना ग्राफ का आप कैसे बता सकते हो कि किसी फंक्शन का मैक्सिमम मान कब होगा और मिनिमम मान कब होगा, ये भी बताना है और उसकी वैल्यू को भी बताना है। चलिए हम क्या करते हैं, यहां से देखिए, यहाँ से एक चीज देखिए, कैसे हम किसी फंक्शन का मैक्सिमम मान और मिनिमम मान पता करते हैं। तो सबसे पहले क्या मेथड होता है वो पहले देखिए, क्या मेथड होता है सबसे पहले हम लोग वो देखेंगे। तो मान लीजिए कोई फंक्शन दिया है, फंक्शन y बराबर एफ एक्स, ठीक है। तो इस फंक्शन को हम क्या करेंगे, फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव करेंगे, यानी उसका फर्स्ट ऑर्डर में डिफ्रेंसिएशन करेंगे। तो हमारा जो फंक्शन है y इक्वल टू एफ एक्स, जब भी कोई फंक्शन दिया है उसकी मैक्सिमम वैल्यू और मिनिमम वैल्यू आपको बताना है, तो सबसे पहले उस फंक्शन का हम क्या करेंगे, डिफ्रेंसिएशन करेंगे, फर्स्ट ऑर्डर डिफ्रेंसिएशन, ठीक है। तो जब इस फंक्शन का हम डेरिवेटिव निकालेंगे उसके बाद हम उच्चतम मान कब आ रहा है और निम्न, निम्निष्ठ मान कब आ रहा है उसके लिए हम क्या करेंगे, इस dy by D x के मान को हम क्या करेंगे, जीरो के बराबर पुट करेंगे। क्या करेंगे, जीरो के बराबर। अब ये dy by D x जो हमारा फर्स्ट डेरिवेटिव है उसको जीरो के बराबर हम क्यों पुट कर रहे हैं, तो आपको पता है यदि इस ग्राफ में देखा जाए, यदि इस कर्व में देखा जाए तो इस कर्व पर ये जो मैक्सिमम वैल्यू है, ये जो मिनिमम पॉइंट पर इस पर खींची गई स्पर्श रेखा, इस पर खींची गई स्पर्श रेखा, यानी यदि यहाँ से देखो तो इस मैक्सिमम और मिनिमम पर खींची गई स्पर्श रेखा इस एक्स एक्सिस के क्या है, इस एक्स एक्सिस के पैरेलल है। जब हमारा क्या होता है फर्स्ट डेरिवेटिव, या कहें ये जो कर्व पे जो स्पर्शी खींचा गया है वो एक्स एक्सिस के जब पैरेलल होता है तो आपको भी पता है कि उस रेखा का, उस स्पर्शी की जो प्रवणता होती है वो जीरो होती है। और प्रवणता भी आपको पता है वो क्या होता है, dy by D x होता है। होता है कि नहीं? टेंजेंट एवं एंड नॉर्मल में हम लोग ये पढ़े हैं कि किसी पॉइंट पर खींची गई स्पर्श रेखा यदि एक्स एक्सिस के पैरेलल में है तो वो क्या होगा, उसका जो प्रवणता होता है, जो स्लोप होता है वो क्या होता है, वो हमारा जीरो होता है। तो वहाँ से हम लोग क्या करते हैं, जब मिनिमम और क्या मैक्सिमम वैल्यू निकालना होता है, उस फंक्शन की मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू निकालना होता है, तो हम कहते हैं जो फर्स्ट डेरिवेटिव उस फंक्शन का निकाल रहे हैं वो जीरो के बराबर रखेंगे। जीरो के बराबर रखेंगे, वहाँ से हम पता करेंगे कि उस फंक्शन के किस मान पर हमें निम्निष्ठ मान पता चलेगा और उस फंक्शन के किस मान पे हमें उच्चिष्ट मान पता चलेगा। दूसरा बात हम क्या करते हैं, फर्स्ट स्टेप तो हम इतना करते हैं कि इसका फर्स्ट डेरिवेटिव निकालते हैं, उसके बाद उस डेरिवेटिव को हम जीरो के बराबर रखते हैं। तीस, दूसरा पॉइंट क्या है, दूसरा पॉइंट है इससे मिलने वाले जो वेरिएबल की वैल्यू है, मान लो यक्स के कुछ मान मिल रहे हैं, क्या मान मिल रहे हैं, ए वन ए टू, जो भी आपके मान मिल रहे हैं, जो भी वैल्यू मिल रही है, उन वैल्यू को, उन वैल्यू को हम क्या करेंगे, इस फंक्शन के सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव में हम रखेंगे। तो सबसे पहला काम करेंगे, जो हमने इसका फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव निकाला है, इसी का हम लोग क्या करेंगे, सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव निकालेंगे। उस सेकेंड डेरिवेटिव में हम क्या करेंगे, ये जो x की वैल्यू आई है, ये जो x के विभिन्न मान आते हैं, जरूरी नहीं है दो ही मान आए, तीन चार पांच जो भी मान आ सकते हैं आपके फंक्शन के अकॉर्डिंग, उस मान को हम क्या करते हैं, यहां पुट करते हैं। इस जो हम सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव निकालते हैं उसमें उस वेरिएबल के मान को पुट करते हैं। यदि अब यहां से देखना, कुछ नहीं है, मैक्सिमम मिनिमम सभी क्वेश्चन बहुत ही क्लियरली बहुत ही अच्छे से हो जाते हैं जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर रहता है। दूसरा देखो क्या होता है, मेथड बता रही हूँ कैसे मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू निकाला जाता है। सबसे पहले फंक्शन, फंक्शन का फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव निकालेंगे। उस फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव को हम जीरो के बराबर पुट करेंगे। क्यों? क्योंकि मैक्सिमम और मिनिमम पर खींची गई स्पर्श रेखा की जो स्लोप होती है, जो प्रवणता होती है, वो क्या होती है, जीरो होती है, और प्रवणता यही तो होती है। अब यहां से देखो, इस फंक्शन का हम सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव निकालते हैं। सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव निकालने के बाद उसके वेरिएबल में जो मान आया है यहां से उस मान को पुट करते हैं। यदि इसकी वैल्यू, यदि इसकी वैल्यू क्या जीरो से बड़ी आती है, यदि इसकी वैल्यू जीरो से बड़ी आती है तो हमारा फंक्शन जो उस मान पर, यानी यदि ए वन मान पर हमारा क्या होता है, d two y upon d x two second order जो डेरिवेटिव है वो जीरो से बड़ा आता है, तो हम कहेंगे कि इतने पे हमारा फंक्शन क्या है, हमारा फंक्शन जो है वो क्या है, निम्निष्ठ है। याद रखना, बहुत कंफ्यूजन होता है बच्चों को, उनको पता है जैसे हम इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग में पढ़ते थे ना कि जीरो से बड़ा होने पर, जीरो से जब वैल्यू ग्रेटर होती थी तो इंक्रीजिंग होता था और जीरो से छोटी होती थी तो डिक्रीजिंग होता था, यानी ह्रासमान होता था। लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या है, जब वैल्यू, जब इसकी वैल्यू जीरो से क्या होती है, ग्रेटर होती है, तो हम कहेंगे यक्स के उस मान पर जो हमारा फंक्शन है ना वो क्या है, निम्निष्ठ है। क्या है, फंक्शन जो है वो निम्निष्ठ है।
दूसरी क्या बात है? दूसरी बात ये है कि ये जो हमारा सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव है, ये जो हमारा सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव है, यक्स के कुछ भी मान पर यदि इसका मान क्या होता है, जीरो से छोटा होता है, जीरो से क्या होता है, छोटा होता है, यानी स्मॉल होता है, स्मॉल देन किससे, हमारा जीरो से, तब क्या हो जाएगा, ये जो हमारा फंक्शन मिलेगा ना उस वेरिएबल पे हमारा जो फंक्शन है वो क्या होगा, उच्चिष्ट होगा। क्या होगा, उच्चिष्ट होगा। तो इन चीजों का आप लोग बहुत ही अच्छे से ध्यान रखेंगे, ठीक है। सबसे पहला काम क्या है, ध्यान से देखिएगा, सबसे पहला काम मेथड। क्या मेथड? किसी भी फंक्शन का, चाहे वो ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन हो, एक्सपोनेंशियल फंक्शन हो, एल्जेब्रिक फंक्शन हो, सभी फंक्शन में जो भी फंक्शन दिया है उनका फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव निकालेंगे। दूसरा काम क्या करना है, दूसरा काम करना है उच्चिष्ट और निम्निष्ट का पता करने के लिए हम क्या करेंगे, dy by D x को जीरो के बराबर रखेंगे। क्यों? क्योंकि किसी भी कर्व का उच्चिष्ट और निम्निष्ट मान के जो स्पर्शी होती है उस पर खींची गई स्पर्शी उसके एक्स एक्सिस की क्या होती है, पैरेलल में होती है। जब एक्सिस यक्स एक्सिस के क्या हो, पैरेलल में हो हमारा स्पर्शी टेंजेंट, तो उसका जो स्लोप होता है, जो प्रवणता होती है वो क्या होती है, जीरो होती है, और प्रवणता हमारा dy by D x ही होता है। अब यहां से देखो, उसके बाद हम सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव निकालते हैं उसी फंक्शन का, और जब उस सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव में यहां से जो वेरिएबल की वैल्यू मिली है उस वेरिएबल की वैल्यू पुट करते हैं, यदि सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव में वेरिएबल का मान रखने पर वो जीरो से ग्रेटर देन मिलता है, यानी जीरो से क्या बड़ा मिलता है, तो हम कहते हैं इस मान पर फंक्शन क्या है, निम्निष्ट है। याद रखना, बड़े होने पर निम्निष्ट और जीरो से छोटे होने पर फंक्शन क्या, उच्चिष्ट मिलता है। यानी इसमें हमें क्या मिलेगा, निम्निष्ट में पॉजिटिव मिलेगा और उच्चिष्ट में क्या मिलेगा, इसका मान हमें निगेटिव में मिलेगा। क्लियर है? बहुत ही अच्छे से एकदम कॉन्सेंट्रेट होके इस चीज को समझ लो कि निम्निष्ट के लिए पॉजिटिव और उच्चिष्ट के लिए निगेटिव। चलो जब क्वेश्चन देखते हैं ना तो उस क्वेश्चन पे हम लोग बहुत ही अच्छे से समझेंगे कि किसी भी फंक्शन का निम्निष्ट मान कब मिलता है और उच्चिष्ट मान हम कैसे निकालते हैं। चलिए, हमारा एक क्वेश्चन है, अलजेब्रिक फंक्शन है, उसका क्वेश्चन है, वो क्वेश्चन देखिए आप लोग। फंक्शन क्या है, y equal to x cube plus x square minus eight x plus one. इस फंक्शन का उच्चिष्ट मान पता बताइए और निम्निष्ट मान बताइए। तो चलिए सबसे पहले इस क्वेश्चन को हम स्टार्ट करते हैं। और फर्स्ट स्टेप क्या है, फर्स्ट स्टेप कहता है, हमारा फर्स्ट स्टेप कहता है क्या कि इस फंक्शन का हम लोग फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव निकालेंगे। क्या निकालेंगे, फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव निकालेंगे। ओके, चलिए, अब यहाँ से क्या होगा, जब इसका फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव निकालेंगे तो अब आप लोग डिफ्रेंसिएशन बहुत ही अच्छे से समझ गए होंगे। क्या होता है, यहाँ से हो जाएगा three x square plus two x minus eight, ये क्या हो गया आपका फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव। दूसरा क्या, उच्चिष्ट और निम्निष्ट मान के लिए, किसके लिए, उच्चिष्ट और निम्निष्ट मान के लिए हम क्या करते हैं, उच्चिष्ट और निम्निष्ट मान के लिए हमारा सेकेंड स्टेप क्या होता है, जो हमारा सेकेंड स्टेप होता है वो क्या होता है, उच्चिष्ट और निम्निष्ट मान के लिए, निम्निष्ट के लिए हम क्या करते हैं, इस फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव को हम जीरो के बराबर रखते हैं। किसके बराबर, जीरो के बराबर रखते हैं। तो चलिए, जब फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव को हम जीरो के बराबर रखते हैं तो हमें क्या मिलता है, यहाँ से ये हो गया आपका three x square plus two x minus eight equal to zero. अब यहाँ से हम क्या करते हैं, यक्स की वैल्यू निकालते हैं। क्या करते हैं, यक्स की वैल्यू निकालते हैं। तो ये क्या हो जाएगा आपका, ये गुणनखंड के रूप में इसे बनाते हैं। किस रूप में, गुणनखंड के रूप में इसे बनाते हैं। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ से six x minus four x minus eight. गुणनखंड करने तो आप लोग को आता ही होगा। क्या करते हैं, इसका इसका मल्टीप्लाई करते हैं और उस मल्टीप्लाई से ऐसी वैल्यू निकालते हैं जिससे हमें क्या मिले, इस बीच वाली वैल्यू मिल सके, जोड़ने पर या घटाने पर। तो जब हम आठ त्रि चौबीस और चौबीस किससे आता है, छह चौक चौबीस, यानी जब छह और छह में से चार घटाएंगे तो हमें दो मिलेगा। गुणनखंड तो आपको बहुत ही अच्छे से आता होगा, इसको समझाने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ से क्या हो गया, यहाँ से आपकी वैल्यू हो गई थ्री एक्स, यहाँ से कॉमन लेते हैं तो x plus two minus four यहाँ से कॉमन लेते हैं तो यक्स प्लस टू। हमें यक्स की क्या वैल्यू मिली, यक्स प्लस टू, और यहाँ से क्या मिली, three x minus four equal to zero. Clear है। अब यहाँ से यक्स की हमें दो वैल्यू मिल रही है। एक तो यहाँ से इस वाले को देखें तो यक्स बराबर माइनस टू देखने को मिल रहा है, और यहाँ से क्या थ्री एक्स माइनस फोर को यदि जीरो के बराबर रखते हैं, थ्री एक्स माइनस फोर को यदि जीरो के बराबर रखते हैं तो हमें यक्स बराबर क्या मिलता है, फोर बाई थ्री। जब यक्स प्लस टू को हम जीरो के बराबर रखें तो यक्स बराबर माइनस टू मिला एक मान, और जब थ्री एक्स माइनस फोर को जीरो के बराबर रखें तो हमें x बराबर फोर बाई थ्री, ये दो मान मिले। अब इन दोनों मान पर कब फंक्शन डिक्रीज कर रहा है और कब फंक्शन इंक्रीज कर रहा है ये चेक करते हैं।
मान तो हमें मिल गए। अब तीसरा स्टेप हमारा क्या कहता है? तीसरा स्टेप कहता है हम उस फंक्शन का सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव निकालते हैं। क्या करते हैं? उस फंक्शन का सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव निकालते हैं। तो क्या हो जाएगा सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव? यहाँ से देखें तो ये जो हमारा फंक्शन है, यदि यहाँ से हम सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव निकालते हैं तो ये क्या हो जाएगा? Six x six x plus two, ये आपका क्या हो जाएगा? सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव। अब हम उच्चिष्ट और निम्निष्ट मान, किस वेरिएबल पर फंक्शन हमें उच्चिष्ट मिल रहा है, उच्चिष्ट मान मिल रहा है, और किस वेरिएबल पे हमें फंक्शन का निम्निष्ट मान मिल रहा है, ये निकालते हैं। उसके लिए हम क्या करते हैं, उसके लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले दोनों फंक्शन में किसी एक वेरिएबल के मान को रखते हैं, तो यक्स बराबर हम माइनस टू रखते हैं। क्या रखते हैं? माइनस टू। यक्स बराबर माइनस टू पर ये जो हमारा सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव है, इसके मान में जब हम x बराबर माइनस टू रखते हैं तो देखते हैं क्या मिलता है। यहाँ से हो जाएगा six into minus two plus two, कितना मिला? ये आपका मिल गया माइनस टेन। कितना मिला? माइनस टेन। अब चलिए दूसरा देखते हैं, दूसरी वैल्यू क्या है? x बराबर चार बटे तीन, x equal to four by three. इस पे हमें सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव्स के क्या मान मिल रहे हैं? X बराबर फोर बाई थ्री पर। यहाँ हो जाएगा सिक्स इंटू यक्स के जगह four by three plus two, क्या मिला? ये आपका मिला टेन। अब यहाँ से देखो, अब यहाँ से हमें क्या देखना है, यहाँ पे देखिए, जब इस सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव का मान इस वेरिएबल के मान को पुट करने पर यदि जीरो से बड़ा मिलता है तो हम कहेंगे उस वेरिएबल के मान पर फंक्शन निम्निष्ट है। और दूसरा हम क्या बताए थे, यदि इस सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव का इस वेरिएबल के मान को रखने पर यदि हमें जीरो से छोटी वैल्यू मिलती है तो फंक्शन क्या है, उच्चिष्ट है। ठीक है, अब देखो यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ से क्या देखने को मिला, यहाँ से हमें देखने को मिला ये जो माइनस टेन है ना वो क्या है, जीरो से छोटा है, है कि नहीं? और ये जो टेन है ना वो क्या है, जीरो से बड़ा देखने को मिल रहा है। तो हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे कि यक्स बराबर टू पर, यक्स बराबर टू पर जो हमारा फंक्शन है ना वो फंक्शन उच्चिष्ट है कि निम्निष्ट है। तो यक्स बराबर दो पर फंक्शन हमें क्या मिल रहा है, उच्चिष्ट मिल रहा है। क्या मिल रहा है, उच्चिष्ट मिल रहा है। ठीक है, उच्चिष्ट मिल रहा है।
फ़ंक्शन क्या है? उच्चिष्ट है। और दूसरा क्या है? दूसरा वेरिएबल का क्या मान है? दूसरा वेरिएबल का मान है यक्स बराबर फोर बाई थ्री पर जो फ़ंक्शन है ना, वो फ़ंक्शन कैसा है? निम्निष्ठ है। क्यों? क्योंकि x बराबर फोर बाई थ्री पर हमें जो वैल्यू मिली सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव की, वो क्या मिली? ज़ीरो से ग्रेटर मिली। ओके, अब देखिए ये तो रहा कि किस पॉइंट पर, किस पॉइंट पर ये फ़ंक्शन हमारा उच्चिष्ट है और किस पॉइंट पर फ़ंक्शन हमारा निम्निष्ठ है। आपके क्वेश्चन में क्या पूछा है? आपके क्वेश्चन में पूछा है कि उच्चिष्ट मान बताइए, यानी मैक्सिमम वैल्यू बताइए और मिनिमम वैल्यू बताइए। तो मैक्सिमम वैल्यू के लिए हम क्या करेंगे? मैक्सिमम वैल्यू के लिए यानी उच्चिष्ट मान के लिए, किस मान के लिए? उच्चिष्ट मान के लिए क्या करेंगे हम? जो फ़ंक्शन दिया है ना, उस फ़ंक्शन में हम क्या करेंगे? इसके मान को रखेंगे। उच्चिष्ट उच्चिष्ट मान के लिए जो हमारा फ़ंक्शन था, फ़ंक्शन हमारा क्या था? एफ एक्स इक्वल टू, यहाँ पे देखते हैं जो फ़ंक्शन दिया था वो क्या फ़ंक्शन था? X cube plus x square minus eight x, x cube plus x square minus eight x plus one. यही आपका क्या था? फ़ंक्शन था। ठीक है, यही आपका क्या था? फ़ंक्शन था। एक बार देख लेते हैं, सही है। चलिए अब इस फ़ंक्शन पे हम क्या करते हैं, x बराबर क्या पुट करते हैं? X बराबर टू पुट करते हैं। उच्चिष्ट मान के लिए हम इस फ़ंक्शन में x बराबर क्या? माइनस टू, सॉरी x बराबर क्या? माइनस, ये माइनस है, ठीक है, x बराबर माइनस टू रखेंगे। तो जब x बराबर माइनस टू रखेंगे तो ये क्या हो जाएगा हमारा फ़ंक्शन? टू का माइनस टू का क्यूब प्लस माइनस टू का square minus eight into minus two plus one. कितना मिला आपको? जो फ़ंक्शन मिला वो फ़ंक्शन कितना मिला आपका? यहां से माइनस एट हो गया, यहां से प्लस फोर हो गया, यहां से minus minus plus sixteen plus one. कितनी वैल्यू आ गई आपकी? वैल्यू कितनी आ गई? माइनस टू रखने पर हमारी जो वैल्यू आई वो वैल्यू हो गई आठ चार बारह एक तेरह। जो हमारा इंक्रीजिंग यानी जो हमारा क्या मैक्सिमम वैल्यू है ना, वो हमारी मैक्सिमम वैल्यू क्या है? थर्टीन है। मैक्सिमम वैल्यू जो हमारी है, उच्चिष्ट मान जो पूछा है वो उच्चिष्ट मान हमारा क्या है? थर्टीन है। दूसरा क्या पूछा है? निम्निष्ट मान पूछा है। क्या? निम्निष्ट मान पूछा है, यानी मिनिमम वैल्यू भी पूछा है। तो निम्निष्ट मान किस पे मिल रहा था? निम्निष्ट मान आपको मिल रहा था यक्स बराबर फोर बाई थ्री पर।
X equal to four by three पर हमें निम्न इस फ़ंक्शन का निम्निष्ठ मान मिल रहा था। तो चलो निम्निष्ठ मान क्या हो जाएगा? जहाँ जहाँ यक्स है वहाँ वहाँ हम फोर बाई थ्री पुट करेंगे। क्या पुट करेंगे? फोर बाई थ्री पुट करेंगे। तो ये इसका स्क्वायर हो जाएगा minus eight into four by three plus one. इसको भी सॉल्व करते हैं और आपको वैल्यू बताते हैं, ठीक है? तो जो भी क्वेश्चन पूछा था उच्चिष्ट मान ये और निम्निष्ट मान यहाँ से क्या हो जाएगा? Sixty four by twenty seven plus यहाँ से क्या हो जाएगा? सिक्सटीन और यहाँ से नाइन माइनस ये क्या हो जाएगा? Thirty two by three plus one. चलिए इसका एलसीएम ले लेते हैं। एलसीएम लेने पे क्या होगा? यहाँ से एलसीएम आपका ट्वेंटी सेवन हो जाएगा और ये sixty four plus forty eight minus two eighty eight plus यहाँ से क्या हो जाएगा? Twenty seven. वैल्यू कितनी मिली? वैल्यू यहाँ से मिली नाइन और यहाँ से क्या मिला? 149 अपान ट्वेंटी सेवन। क्या मिल गई? 149 अपान ट्वेंटी सेवन। ये क्या मिली? इस फ़ंक्शन का निम्निष्ट मान यानी मिनिमम वैल्यू मिला। चलिए एक बार इस क्वेश्चन को रिपीट कर देते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था और सभी क्वेश्चन आपके ऐसे ही पूछे जाएँगे। जितने भी क्वेश्चन है आपको ऐसे ही लगाना है। बहुत ही अच्छे मार्क्स मिलते हैं। हर साल इस चैप्टर से क्वेश्चन पूछता है, हर साल इस चैप्टर से क्वेश्चन पूछता है। फाइव मार्क्स इस चैप्टर से आप मान के चलो, ठीक है? फाइव मार्क्स के क्वेश्चन इस चैप्टर से आप मान के चलो। तो ये क्या हो जाएगा? Y इक्वल टू फ़ंक्शन आपका दिया हुआ था उच्चिष्ट और निम्निष्ट मान के लिए सबसे पहला स्टेप हम उस फ़ंक्शन का फ़र्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव निकालते हैं। उच्चिष्ट और निम्निष्ट के लिए कि किस मान पर फ़ंक्शन उच्चिष्ट मिलेगा या किस मान पे फ़ंक्शन निम्निष्ट मिलेगा, उसके लिए हम इस फ़र्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव को ज़ीरो के बराबर रखते हैं। क्यों रखते हैं ये मैं आपको बता दी। उसके बाद इस फ़ंक्शन को जब हम ज़ीरो के बराबर रखते हैं तो आपको कुछ वैल्यू मिलेगी, एक दो तीन चार जितनी भी वैल्यू मिल सकती है फ़ंक्शन के अकॉर्डिंग। तो हमें यहाँ से यक्स की दो वैल्यू देखने को मिली, एक माइनस टू और एक फोर बाई थ्री। अब हमें नहीं पता है कि माइनस टू और फोर बाई थ्री पर ऐसी कौन सी वैल्यू है जिसपे फ़ंक्शन इंक्रीज है, यानी फ़ंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी, और ऐसा कौन सा मान है जिसपे फ़ंक्शन की मिनिमम वैल्यू मिलेगी। उसके लिए हम उस फ़ंक्शन का क्या सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव निकालते हैं। सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव निकालने के बाद जितने भी वेरिएबल के मान दिए हैं उस सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव में वेरिएबल के मान में पुट करते हैं।
यदि इस सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव का मान ज़ीरो से छोटा आता है, ज़ीरो से छोटा आता है तो हम कहते हैं उस वेरिएबल पर फंक्शन क्या है हमारा, उच्चिष्ट है, यानी मैक्सिमम है। यदि हमारे सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव का मान ज़ीरो से बड़ा आता है तो हम कहेंगे कि वेरिएबल के उस मान पे हमारा फंक्शन क्या है, निम्निष्ठ है। ठीक है, तो वो पॉइंट हमें पता चला कि जिस पॉइंट पर फंक्शन निम्निष्ठ मिल रहा है और किस पॉइंट पे फंक्शन उच्चिष्ट मिल रहा है। अब उच्चिष्ट मान और निम्निष्ठ मान के लिए यानी मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करते हैं, जो भी आपका फंक्शन दिया गया होता है, क्या जो भी आपका फंक्शन दिया गया होता है उस फंक्शन में हम जब उच्चिष्ट मान पता करना है तो उस वेरिएबल का उच्चिष्ट मान रखते हैं, अगर निम्निष्ठ मान पता करना है तो उस वेरिएबल का निम्निष्ठ मान रख करके हम मैक्सिमम वैल्यू निकालते हैं और क्या मिनिमम वैल्यू निकालते हैं। तो चलिए आप लोग क्या कीजिए, इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तब तक मैं थोड़ा सा बैटरी चेंज कर लेती हूँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। चलिए एक ट्रिग्नोमेट्री का फंक्शन है, इस फंक्शन का भी हम लोग क्या उच्चिष्ट मान निम्निष्ट मान ये भी देखते हैं। चलिए देखिए, दो साल पूछा गया क्वेश्चन है 84 और 94 में। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा है और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ट्रिग्नोमेट्री का। इस क्वेश्चन को भी देख लोगे तो आपको एक नया टाइप पता चल जाएगा, ठीक है, एक नए तरीके से क्वेश्चन को। लेकिन उच्चिष्ट और निम्निष्ट के आप जितने भी क्वेश्चन लगाओगे, जो भी मेथड है सिर्फ उसी मेथड पे, कुछ नहीं, सिर्फ तीन स्टेप करना है। पहला स्टेप आपके फंक्शन का फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव, दूसरा काम उस फंक्शन के फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव को जीरो के बराबर रख करके वेरिएबल के मान निकालना है, थर्ड स्टेप करना है आपको उस फंक्शन के सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव में उस वेरिएबल के मान को रख करके आपको उच्चिष्ट मान और निम्निष्ट मान का किस वेरिएबल पे फंक्शन उच्चिष्ट हो रहा है, किस वेरिएबल पे फंक्शन निम्निष्ट हो रहा है, वो आपको निकालना है। अगर वैल्यू भी पूछा है तो आप वैल्यू भी उस मान को रख करके निकाल सकते हो। चलिए इस क्वेश्चन में भी देखते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं। सिद्ध कीजिए यक्स बराबर पाई बाई थ्री पर जो हमारा फ़ंक्शन है y equal to sine x one plus cos x का मान उच्चिष्ट है। दे दिया है कि ये फ़ंक्शन जो है x बराबर पाई बाई थ्री पर उच्चिष्ट है। ये हमारा क्या है, क्वेश्चन में दे दिया है। आपको क्या करना है, प्रूफ करना है सिर्फ़। अब यहाँ पे निम्निष्ट की कोई बात नहीं होती है, सिर्फ़ हमें उच्चिष्ट ही पता करना है और वो भी वेरिएबल का मान भी आपको दे दिया है। चलिए कैसे करते हैं, पहला स्टेप हमारा क्या है, जो भी हमारा फ़ंक्शन है, जो भी क्या हमारा फ़ंक्शन है, ठीक है, यहाँ से देखिए, जो भी हमारा फ़ंक्शन है sine x one plus cos x, इस फ़ंक्शन का फ़र्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव निकालेंगे। पहला स्टेप, कुछ भी नहीं करना है, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन इसमें बनते हैं। उसके बाद जब हम फ़र्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव निकालते हैं तो आपको यहाँ से प्रोडक्ट रूल लगा दीजिए। क्या लगा दीजिए? प्रोडक्ट रूल लगा दीजिए और डिफ्रेंसिएशन कर दीजिए। साइन एक्स को जो का त्यों और कॉस एक्स का यहाँ से क्या हो जाएगा, माइनस साइन एक्स, क्योंकि वन कांस्टेंट है, ज़ीरो हो जाएगा, प्लस सेकेंड वाले को ज्यों का त्यों, फ़र्स्ट वाले का डिफ्रेंसिएशन साइन एक्स का क्या होता है, कॉस एक्स। हो गया हमारा डिफ्रेंसिएशन। चलिए यहाँ से क्या हो गया, ये हो गया माइनस साइन स्क्वायर एक्स और यहाँ से क्या हो गया plus cos x plus cos square x. अब यहाँ से एक चीज देखिए, यहाँ से एक चीज देखिए, minus sine square x plus cos square x, या आप यूँ कहो cos square x minus sine square x. और ये क्या होता है, ये आपके जो आपका cos टू एक्स होता है। क्या cos टू एक्स का ये फार्मूला होता है। तीन फार्मूले होते हैं, एक साइन के फॉर्म में, एक cos के फॉर्म में और एक साइन कॉस के फॉर्म में। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, dy upon d x equal to cos x plus cos two x कह सकते हैं। अब चलिए यहाँ से क्या हो जाएगा, यहीं पे हम सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव भी निकाल लेते हैं। क्या सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव भी निकाल लेते हैं। तो सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, cos x का माइनस साइन एक्स हो जाएगा और cos टू एक्स का माइनस साइन टू एक्स, और टू एक्स का फिर से डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो ओनली टू मिलेगा, तो हम इसको आगे कर देते हैं। तो ये क्या हो गया आपका, ये हो गया आपका सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव, ठीक है। अब दिया क्या है, पहले से ही दिया है कि x बराबर पाई बाई थ्री पर, किस पर, x बराबर पाई बाई थ्री पर फ़ंक्शन क्या है हमारा, उच्चिष्ट है। तो उच्चिष्ट और निम्निष्ट के आपको ये सिद्ध करना है, प्रूफ करना है। तो हम उच्चिष्ट और निम्निष्ट का पता लगाने के लिए क्या करते थे, इस dy by D x को हम क्या करते थे, जीरो के बराबर रखते थे, जीरो के बराबर रखते थे। लेकिन आपको तो दिया है ना x बराबर पाई बाई थ्री है और इसी पे आपका फ़ंक्शन क्या है, उच्चिष्ट है।
ठीक है, तो हमें तो ये दे दिया है, तो हम क्या करेंगे, जो dy by D x है ना, cos x plus cos two x, इसमें हम लोग x की जगह पाई बाई थ्री पुट करेंगे। और जब हम x की जगह पाई बाई थ्री पुट करेंगे, यदि इसकी वैल्यू, इस फंक्शन की वैल्यू जीरो आ जाती है, तो पहली बात तो ये क्लियर होता है कि x बराबर पाई बाई थ्री पर फंक्शन हमारा क्या है, उच्चिष्ट या निम्निष्ट होगा ही होगा। ठीक है, तो चलिए यहाँ से हम क्या करते हैं, x बराबर पाई बाई थ्री पुट करते हैं, तो ये cos पाई बाई क्या थ्री प्लस यहाँ से क्या हो जाएगा cos two pi by three हुआ। अब देखिए हमने पहले dy by D x zero के बराबर क्यों नहीं किया, क्योंकि आपको पता है क्वेश्चन में दिया है, ये जो x का मान हम यहाँ से निकालते थे ना, वो x का मान खुद ही दिया और दिया भी है कि इसमें फंक्शन उच्चिष्ट है। तो हम क्या करते थे, हमें तो सिद्ध करना है, तो हमें इसे तो दिखाना ही होगा कि जब हम उच्चिष्ट और निम्निष्ट के लिए इसे जीरो के बराबर करते थे तो क्या इस मान पर भी हमें इस फंक्शन की वैल्यू जीरो आनी चाहिए। तो चलो देखते हैं क्या जीरो आती है। यदि जीरो आती है तो हम तो ये कह सकते हैं कि ये फंक्शन पे हमारा फंक्शन या तो उच्चिष्ट होगा या तो निम्निष्ट होगा। तो चलिए कॉस पाई बाई थ्री यानी कॉस क्या, कॉस 60 डिग्री, और कॉस 60 डिग्री का मान कितना होता है, वो होता है one by two. Cos two pi by three, cos two pi by three का मतलब क्या, कॉस 120 डिग्री, और कॉस 120 डिग्री का मान क्या होता है, माइनस वन अपान टू। आपको पता है, ट्रिक पता होगा कि साइन और कॉस वाले में क्या होता है, जो कॉस 60 का मान होता है ना, उसी का मान जस्ट वही मान आपका कॉस 120 का होता है, लेकिन साइन चेंज हो जाता है। ठीक है, जैसे हमारा ऐसे पॉजिटिव जाता है तो 90 के बाद क्या होती है, सेम वही पीछे से हमारी वैल्यू चलने लगती है निगेटिव में। ठीक है, तो जो कॉस 60 का मान है वही आपका निगेटिव में कॉस 120 का मान हुआ। तो यहाँ से देखो ये क्या हो गया, जीरो वैल्यू आ गई, जीरो वैल्यू आ गई। तो ये भी यहाँ से तो पहला स्टेप हमारा हो गया। पहला स्टेप तो ये क्लियर हो गया कि x बराबर पाई बाई थ्री पर हमारा जो फंक्शन है ना वो या तो उच्चिष्ट मान मिलेगा उसका या तो उस फंक्शन का निम्निष्ट मान मिलेगा। तो चलो हम दूसरा क्या चेक करते हैं, जो हमारा d two y upon d x two है, सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव है, उसमें हम x बराबर पाई बाई थ्री पुट करते हैं। X बराबर क्या, पाई बाई थ्री। यदि हम x बराबर पाई बाई थ्री पुट कर रहे हैं और उसका मान यदि जीरो से क्या छोटा आ रहा है, यदि उसका मान जीरो से छोटा आ रहा है तो ये भी प्रूफ हो जाएगा कि x बराबर पाई बाई थ्री पर उस फंक्शन का हमें उच्चिष्ट मान मिल रहा है। तो चलो d two y upon d x का मान क्या था, उसका मान था आपका sine two x, sorry sine x, sorry minus sine x था, minus two sine two x था।
ये आपका मान था। अब क्या करते हैं, इसी मान में हम पाई बाई थ्री पुट करते हैं। तो जब हम पाई बाई थ्री पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ से, ये आपका हो जाएगा minus sine pi by three minus two, यहाँ से क्या हो जाएगा sine two pi by three. अब देखो इनकी भी वैल्यू देखते हैं, इनकी वैल्यू क्या देखते हैं, minus sine pi by three. Pi by three का मतलब साइन सिक्सटी डिग्री, और साइन सिक्सटी डिग्री का मान कितना होता है, root three by two minus पहले से ही था, ठीक है, root three by two minus two sine two pi by three, two pi by three का मान कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा यहाँ से, ये आपका हो गया सिक्सटी वन ट्वेंटी, और वन ट्वेंटी का मतलब ये क्या हो गया आपका two root three by two, और क्या निगेटिव आएगी, क्या वैल्यू आएगी आपकी, निगेटिव आएगी, two pi upon root sorry two pi by three यानी आपका कितना हो गया, आपका हो गया वन ट्वेंटी, कितना हो गया वन ट्वेंटी, और साइन वन ट्वेंटी की वैल्यू आपको पता होगी कितनी होगी, ये हम लिख सकते हैं साइन नाइन्टी प्लस थर्टी, और साइन नाइन्टी प्लस थर्टी यानी कॉस क्या हो जाएगा, कॉस थर्टी, और कॉस थर्टी की वैल्यू कितनी होती है, कॉस थर्टी की वैल्यू आपकी रूट थ्री बाई टू होती है। निगेटिव में नहीं आएगा क्योंकि साइन जो होता है ना वो सेकेंड, सेकेंड कोऑर्डिनेट में होता है और सेकेंड कोऑर्डिनेट में साइन हमेशा पॉजिटिव होता है। तो आपका आ गया root three by two, negative में नहीं रहेगा, निगेटिव पहले से ही था। ओके, अब ये क्या हो गया आपका मान, यहां से आपकी वैल्यू कितनी आ गई, ये वैल्यू हो गई आपकी minus three root three by two. ये आपका क्या हो गया, ये आपका हो गया माइनस में वैल्यू आई, किसमें आई, वैल्यू आपकी माइनस में आई, और माइनस में आई यानी कि ये क्या है, जीरो से छोटी है, निगेटिव वैल्यू आई यानी जीरो से छोटी है। तो यहाँ से ये प्रूफ हुआ कि यक्स बराबर पाई बाई थ्री पर फंक्शन जो है वो क्या है, फंक्शन का हमें उच्चिष्ट मान प्राप्त हो रहा है। क्या, उच्चिष्ट मान प्राप्त हो रहा है, उच्चिष्ट मान प्राप्त हो रहा है। कहेंगे, कहेंगे कि नहीं? तो हमें क्या निकालना था, सबसे पहले हमें प्रूफ करना था और वो चीज हमें प्रूफ हो चुकी है। सबसे पहले हम dy by D x निकाले थे और वहीं से हमने d two y upon d x two भी निकाल लिया था। सबसे पहले ये पता किया जाता है कि dy by D x का मान जीरो रखने पर हमें उस फंक्शन का उच्चिष्ट और निम्निष्ट मान पता चलता है। तो वो तो पहले से ही दिया था x बराबर पाई बाई थ्री पे हमें उच्चिष्ट मान मिलेगा, तो जनरली इसका मान हमें जीरो आना ही चाहिए। तो पाई बाई थ्री पुट किए तो हमें जीरो मान मिल गया। इससे ये प्रूफ होता है कि x बराबर पाई बाई थ्री पर या तो फंक्शन उच्चिष्ट होगा या तो फंक्शन निम्निष्ट मान मिलेगा। तो यहाँ से उच्चिष्ट और निम्निष्ट को चेक करने के लिए इस सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव के वेरिएबल में हम उसके मान पुट किए।
मान पुट करने पर हमें ये पता चला कि ये जो वैल्यू आ रही है ना, वो ज़ीरो से क्या, ज़ीरो से छोटी वैल्यू आ रही है। तो हम कह सकते हैं कि x बराबर पाई बाई थ्री पर फ़ंक्शन का क्या उच्चिष्ट मान प्राप्त होता है। क्लियर है? चलिए स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट एक बार ले लीजिए आप लोग। चलिए, ये क्वेश्चन हो गया आप लोगों का। चलिए, ये तो यहाँ तक हो गया। अब देखो इस क्वेश्चन में आपको यही प्रूव करना था कि x बराबर पाई बाई थ्री पर क्या है, फ़ंक्शन उच्चिष्ट है। यदि किसी बच्चे को उच्चिष्ट मान यहाँ तक भी करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है। यदि किसी भी बच्चे को उच्चिष्ट मान पता करना है, उस फ़ंक्शन का क्या उच्चिष्ट मान पता करना है, तो फ़ंक्शन क्या था एक बार लिख लो। आपको यही चीज प्रूफ करना था, लेकिन यदि फ़ंक्शन का आपको उच्चिष्ट वैल्यू भी चाहिए, यानी आपको मैक्सिमम वैल्यू भी चाहिए, तो आप मैक्सिमम वैल्यू भी निकाल लीजिए यहाँ से। क्या हो जाएगा मैक्सिमम वैल्यू, यक्स बराबर हम क्या रखेंगे, पाई बाई थ्री पुट करेंगे, तो हमें क्या मिल जाएगा, उसका, उस फ़ंक्शन का उच्चिष्ट मान यानी मैक्सिमम वैल्यू भी मिल जाएगी। तो यक्स की जगह क्या पुट करेंगे, पाई बाई थ्री, और यहाँ से one plus cos pi by three, ये हो गया। इसकी कोई जरूरत नहीं थी क्योंकि प्रूफ हो चुका था, लेकिन उच्चिष्ट मान निकालना है तब भी आप इसको देख सकते हैं। तो साइन पाई बाई थ्री यानी सिक्सटी डिग्री, तो इसका मान क्या होता है, root three by two, one plus cos sixty degree, cos sixty degree का मान वन अपान टू। तो यहाँ से क्या हो गया, यहाँ से हो गया three root three by four, ये हो गया उस फ़ंक्शन का क्या उच्चिष्ट मान। क्या मिला, इस फ़ंक्शन का उच्चिष्ट मान मिला, यानी मैक्सिमम वैल्यू मिल गई। क्या मैक्सिमम वैल्यू है, three root three by four. Clear है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये देखो, अभी तो हम किस पॉइंट पे हम, हमें पता करना था कि उस फ़ंक्शन का कब मैक्सिमम वैल्यू मिल रही है और कब मिनिमम वैल्यू मिल रही है। अब हम अंतराल में देखेंगे, किसमें, अंतराल में देखेंगे कि किस उस फ़ंक्शन का उच्चिष्ट तथा निम्निष्ट मान हमें कब मिलेगा और क्या होगा। ठीक है, अब हमें अंतराल में देखना है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ से देखिए y बराबर कितना दिया है, x plus sine two x. हमें उच्चिष्ट तथा निम्निष्ट मान ज्ञात करना है और कब, इस अंतराल में ही निकालना है। क्या, इस अंतराल, इस रेंज में ही हमें उच्चिष्ट और निम्निष्ट मान का आपको पता करना है। तो सबसे पहला इसका फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव निकालते हैं। क्या हो जाएगा, यहाँ से ये हो जाएगा one plus cos two x और टू एक्स का क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं। अब यहाँ से देखिए, अब यहाँ से आप लोग देखिए हम क्या करेंगे, इस dy by D x को सेकेंड स्टेप क्या करेंगे, dy by D x को जीरो पुट करेंगे। किसके लिए? उच्चिष्ट तथा निम्निष्ट मान के लिए। उच्चिष्ट तथा निम्निष्ट मान के लिए हम क्या करेंगे, इस dy by D x को जीरो पुट करेंगे, ठीक है। जब हम जीरो पुट किए तो ये क्या है, one plus two cos two x equal to क्या हो गया, जीरो हो गया। यहीं से तो हमें x की वैल्यू पता चलेगी कि किस किस मान पे यह फंक्शन हमारा क्या है, उच्चिष्ट मिल रहा है और किस किस मान पे हमें निम्निष्ट मिल रहा है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका cos two x बराबर माइनस वन अपान टू। और आपको पता है ये जो माइनस वन अपान टू है ना, वो किसका मान है, cos two x equal to, इसको आप लिख सकते हो cos pi by two pi by three, लिख सकते हो कि नहीं, minus one by two, minus one by two यानी अभी आप निकाले थे इसके पहले cos 120 डिग्री का मान कितना होता था, माइनस वन बाई टू। तो cos 120 को हम क्या लिख सकते हैं, टू पाई बाई थ्री लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि नहीं। तो यहाँ से हमारी वैल्यू कितनी मिली, टू एक्स की वैल्यू कितनी मिली, आपकी वैल्यू मिली टू पाई बाई थ्री। कितनी मिली, टू पाई बाई थ्री। अब यहाँ से टू टू कैंसिल कर रहे हैं, थोड़ा सा ठंड रखो। अब देखो क्या होगा, आपको दिया है एक रेंज दिया है, उस रेंज को भी लेके चलना है, ठीक है। आपको रेंज दिया था कि जीरो से टू पाई के बीच में x की वैल्यू होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ से अगर देखो आप लोग, यहाँ से यदि देखते हो तो ये क्या मिलता है आपको, x बराबर मिल जाता है पाई बाई थ्री, ओके। लेकिन एक मान होता है आपको, आपकी वैल्यू टू पाई यानी थ्री सिक्सटी, तीन सौ साठ डिग्री के अंदर होनी चाहिए। तो एक तो cos 120 डिग्री का मान होता है और दूसरा क्या होता है cos four pi upon three जो है ना, इसका भी मान माइनस वन बाई टू होता है। तो क्या ये नहीं लिख सकते हैं, जरूरी है कि टू पाई बाई थ्री लिखें? फोर पाई बाई थ्री का भी मान तो हमारा one minus one by two होता है। नहीं विश्वास है, चलो देख लो। फोर पाई यानी ऐसे ही कर लो तो ये सिक्सटी इंटू फोर कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा 240 डिग्री, कॉस 240, ठीक है। अब इस कॉस 240 को क्या लिख सकते हो, 360 डिग्री माइनस 120 लिख सकते हो कि नहीं। और 360 माइनस 120 कितना हो जाएगा, कॉस 120। क्यों? क्योंकि फोर्थ कोऑर्डिनेट में, और फोर्थ कोऑर्डिनेट में क्या होता है, कॉस और सेक पॉजिटिव होता है, ठीक है। तो ये कॉस 120 डिग्री और कॉस 120 डिग्री की वैल्यू आपको पता है कितनी, माइनस वन बाई टू। तो यहाँ से हमारी दो वैल्यू मिलती है, एक तो cos two pi by three और दूसरा cos four pi by three. अब कहो मैम इसके आगे भी तो हो सकता है, 120 फिर जोड़ दो इसमें 120 डिग्री और जोड़ दो, तो 120 डिग्री और जोड़ दोगे यानी एक तो 120 डिग्री का मान, दूसरा 240 डिग्री का मान, उसके बाद आपका दूसरा मान। लेकिन यहाँ से देखो जब 120 डिग्री और जोड़ दोगे इसमें तो 360 ही तो हुआ, और 360 डिग्री माइनस जीरो यानी कॉस जीरो, और कॉस जीरो की तो वैल्यू आपको दी ही हुई है, ठीक है। उसके बाद की वैल्यू सोचो तो नहीं, क्योंकि उसके बाद की वैल्यू भी माइनस एक बाई वन बाई टू मिलेगी, लेकिन वो क्या हो जाएगी, टू पाई से बड़ी हो जाएगी। और रेंज आपको दिया है कि रेंज जीरो से टू पाई के बीच में होना चाहिए। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, एक यक्स का मान होगा टू यक्स बराबर फोर पाई बाई थ्री, और यहाँ से यक्स बराबर क्या मिलेगा, यक्स बराबर आपको मिलेगा टू पाई बाई थ्री। यानी यक्स के दो मान मिले, कौन कौन से, पाई बाई थ्री और क्या टू यक्स, अरे sorry two pi by three. और रेंज क्या दिया था, रेंज आपका दिया था जीरो होनी चाहिए या जीरो से क्या बड़ी होगी, और क्या हमारा जो टू पाई है उसके बराबर भी हो सकती है और टू पाई से क्या छोटी भी होगी। यानी जो अंतराल दिया है यक्स जो एलिमेंट है वो किसका, जीरो और टू पाई। इसका मतलब समझते हो ना, क्लोज ब्रैकेट है, क्लोज ब्रैकेट यानी बंद अंतराल है, और बंद अंतराल का मतलब इस यक्स का मान जीरो से टू पाई के क्या बीच में होगा। फंक्शन में मैंने पढ़ाया था बहुत अच्छे से। अब यहाँ से देखो तो आपके तो मान मिल गए, आपको मान मिल गए कि इतने इतने मान पे क्या होगा, आपको मान मिल गए। अब इसमें निम्निष्ठ और उच्चिष्ट मान निकालना है, आपको वैल्यू मिल गई है, आपको उसमें उच्चिष्ट और निम्निष्ट मान निकालने हैं। तो फंक्शन क्या था सबसे पहले वो देखो, फंक्शन हमारा क्या था, फंक्शन क्या दिया हुआ था, फंक्शन दिया था आपका x plus sine two x. क्या दिया था आपका फंक्शन दिया था, अरे यार आपका जो फंक्शन दिया था f x equal to x plus sine x दिया था, सॉरी साइन टू एक्स दिया था, ठीक है, साइन टू एक्स दिया था। हाँ अब देखो रेंज क्या दिया था, यहाँ से देखो रेंज क्या दिया था आप लोगों को, जो यक्स है ना वो किसका एलिमेंट था, वो जीरो से टू पाई के बीच में था। यहाँ पे सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव निकालने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे देखना कैसे निकलेगा। पहला तो मान हमारा जीरो आता है क्योंकि यक्स का मान जीरो भी हो सकता है। जब जीरो पुट करते हैं तो यहाँ से हो जाएगा जीरो प्लस साइन जीरो, और साइन जीरो का मान आपको पता है कितना होता है, जीरो होता है। दूसरा आपको क्या मिला यक्स का मान, दूसरा आपको मिला था पाई बाई थ्री, मिला था कि नहीं, दूसरा मान आपको मिला था पाई बाई थ्री।
चलो, ये क्या था? पाई बाई थ्री था। तो दूसरा मान हम पुट करते हैं पाई बाई थ्री। तो पाई बाई थ्री पे आपको क्या मिलता है? Pi by three plus sine two pi by three मिलता है कि नहीं? और इसका मान क्या हो जाएगा? पाई बाई थ्री और ये क्या हो जाएगा? Plus two pi by three. Two pi by three का मान आपका हो जाएगा root three by two. Okay, तीसरा आपको क्या वेरिएबल मिला है यक्स का? वो मिला है टू पाई बाई थ्री। अब इन जो अंतराल में आपको वैल्यू मिल रही है ना एंगल की, उस एंगल में आपको बताना है कि कब उच्चिष्ट होगा और कब निम्निष्ट होगा फ़ंक्शन। तो यहाँ से क्या हो जाएगा? ये आपका हो जाएगा two pi by three plus sine, यहाँ से क्या हो जाएगा? Two into two four pi by three. इसका मान क्या हो जाएगा? Two pi by three plus sine four pi by three, यानी जो यही मान आया वही मान आपका आएगा रूट थ्री बाई टू, आएगा कि नहीं? दूसरा क्या हुआ? दूसरी वैल्यू हुई यफ बराबर two pi, two pi by two भी पुट करेंगे क्योंकि यक्स जो एलिमेंट है वो टू पाई का भी दिखाया है, अंतराल हमारा टू पाई भी हो सकता है। तो यहाँ से क्या हो गया? Two pi plus sine two into two pi, तो कितना मिला यहाँ से? Sine two into two pi, तो आपकी इसकी वैल्यू जीरो मिल जाएगी, तो आपका आंसर आ गया टू पाई। अब आप बताइए, अब आप बताइए कि किस मान पर, किस मान पर फ़ंक्शन निम्निष्ठ है और कौन सा मान ऐसा है जिसपे फ़ंक्शन क्या है, उच्चिष्ट है। तो ये देखिए, ये जो जीरो है ना, जीरो आपको सबसे कम मान दिखाई दे रहा है। तो इस फ़ंक्शन का f बराबर जीरो यानी x बराबर जीरो पर फ़ंक्शन क्या, x बराबर जीरो पर हमें फ़ंक्शन का निम्निष्ट मान मिल रहा है। क्या? निम्निष्ट मान मिल रहा है। यहाँ पे आपको सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव नहीं निकालना, यहाँ पे खुद पहले से ही दे दिया हुआ है अंतराल, उसी अंतराल में आपको चेक करना है। और x बराबर टू पाई पर हमें क्या फ़ंक्शन का हमें निम्न उच्चिष्ट मान मिल रहा है। क्या? उच्चिष्ट मान। यहाँ पे आप लोग भी देख लो, जीरो क्या है, जीरो सबसे निम्निष्ट मान है और टू पाई क्या है, सबसे उच्चिष्ट मान है कि नहीं? जीरो क्या है, सबसे मिनिमम वैल्यू है और टू पाई क्या है, सबसे मैक्सिमम वैल्यू है। तो ये हो गया क्या आपका क्वेश्चन, क्या हो गया आपका क्वेश्चन। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट था, क्यों? क्योंकि अंतराल वाले क्वेश्चन थे, इसमें आपको दे दिया था कि जो भी वैल्यू आएगी वो इस अंतराल के बीच में आएगी। तो जीरो टू पाई ये दो आपको मान तो पता थे यक्स के, लेकिन आपको ये दो मान नहीं पता थे। दो भी निकल सकता था, तीन भी निकल सकता था, ठीक है, लेकिन जीरो से टू पाई के बीच में ही एंगल रखना था क्योंकि अंतराल कंडीशन दिया हुआ था।
उसके बाद आपको तो मान दे दिया, अब उन मान में डायरेक्ट आपको मान दिया है, उन मान में आपको पता चल रहा है जीरो सबसे निम्न मान है, तो ये x बराबर जीरो पे फलन का निम्निष्ठ मान मिल रहा है, और यह बराबर टू पाई पर फंक्शन का हमें उच्चिष्ट मान देखने को मिला है। क्या उच्चिष्ट मान है? वो आपका टू पाई है। क्या है? टू पाई है, और निम्निष्ट मान क्या है? जीरो है। क्लियर है? चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये देखो, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, 98 में पूछा भी गया है और देखने में बड़ा दिख रहा होगा लेकिन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इंपॉर्टेंट में आप लोग डाल लीजिए, चांस बनते हैं ऐसे क्वेश्चन के, ऐसे क्वेश्चन के चांस बनते हैं। आपको क्या करना है, मैं आप लोग को एक कॉन्सेप्ट बता दे रही हूँ। जितने भी फार्मूले हैं आप लोग के, घन के, घनाभ के, कोण यानी शंकु के, आयत के, वर्ग के, त्रिभुज, समबाहु।